तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि बिहार बोर्ड ने मैट्रिक इंटर 2022 परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो कि शुरू कर दी है। जितने भी स्टूडेंट्स 2020 में 11th में एडमिशन लिए हैं और जितने भी छात्र 9th में हैं, ठीक है, ये सब स्टूडेंट जो कि 2022 में एग्ज़ाम देंगे। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो कि बिहार बोर्ड शुरू कर दी है, आप सभी को पता है, ठीक है, 2022 एग्जाम के लिए। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म को कैसे भरना है सारा कुछ इस वीडियो में बतलाने वाले हैं। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। ये ऑफिशियल फॉर्म है, इसी प्रकार का आपका सेम यहाँ पे फॉर्म मिलेगा। अब कैसे भरना होगा सारा जानकारी इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप मिलेगी। इस वीडियो को केवल लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को ऑन कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जैसे ही आप लोग फॉर्म लीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा Bihar school examination board Patna registration form intermediate annual examination 2022, faculty जो कि साइंस है, सेशन 2020 से 22 है, ठीक है। मैं सभी फैकल्टी का दिखाऊंगा, आर्ट्स, कॉमर्स, वोकेशनल कोर्स, सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। फॉर्म जो कि सेम भरना है, ठीक है, केवल आप लोगों को सब्जेक्ट यहाँ पे भरने में दिक्कत होगी, ठीक है, वो मैं बतला दूंगा, ठीक है, सभी फॉर्म दिखाऊंगा, ठीक है, सभी यहाँ पे फैकल्टी का। इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। जैसे ही फॉर्म लीजिएगा, नीचे आइएगा तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग को फिल करना होगा कैटेगरी, ठीक है। तो कैटेगरी में आप लोग रेगुलर यहाँ पे टिक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जस्ट बगल में जो कि कलर फोटोग्राफ यहाँ पे मांगा जा रहा है, ठीक है, साइज जो कि thirty five M M into thirty M M का, ठीक है। तो कलर फोटो इतना का जो कि यहाँ पे आप लोग चिपका दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे फोटो को जस्ट नीचे यहाँ पे सिग्नेचर जो कि बतलाया गया है, स्टूडेंट ऑफ सिग्नेचर, यहाँ पे स्टूडेंट का सिग्नेचर रहेगा, ठीक है। उसके बाद जैसे ही यहाँ पे दो में आइएगा तो यहाँ पे मांगा जा रहा है कॉलेज कोड, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपका कॉलेज का कोड है वो यहाँ पे फटाफट यहाँ पे भर लेना। उसके बाद कॉलेज नेम यहाँ पे भर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मान लिया जाए अमित यहाँ तक होता है, ठीक है, यहाँ तक अमित होता है, तो एक कॉलम बीच में छोड़ देते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुमार लिखेंगे, ठीक है, इस तरीका से। उसके बाद जैसे ही हम लोग पाँच में आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा स्टूडेंट्स नेम इन हिंदी, ठीक है, स्टूडेंट का नाम यहाँ पे हिंदी में लिख देना है, ठीक है। यहाँ यहाँ पे इंग्लिश में लिखने के बाद यहाँ पे पाँच में हिंदी में लिख देना है। उसके बाद जैसे ही छः में आइएगा मदर नेम जो कि यहाँ पे इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद नीचे मदर नेम जो कि हिंदी में लिखना है। साथ में यहाँ पे फादर नेम जो कि इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद फादर नेम नीचे यहाँ पे हिंदी में लिखना है। उसके बाद जैसे ही आप लोग नीचे आते हो, नीचे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो कि यहाँ पे भर देना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद यहाँ पे बतलाया गया है मैट्रिक जो कि क्लास टेंथ पासिंग बोर्ड का नाम, ठीक है, जौन सा बोर्ड से आप पास किए हैं बोर्ड का नाम यहाँ पे दे देना है, ठीक है। दस में यहाँ पे मैट्रिक क्लास टेंथ का जो कि बोर्ड का जो कि रोल कोड यहाँ पे फिल कर देना है, रोल नंबर यहाँ पे फिल कर देना है, 11 में पासिंग ईयर दे देना है कि कब आप पास किए हो, ठीक है। उसके बाद जेंडर यहाँ पे मेल है फीमेल है जो भी है अदर है जो भी यहाँ पे टिक कर लेना है। उसके बाद कास्ट कैटेगरी जो भी आप लोग का जाति है, general, EBC, BC, SC, ST जो भी है यहाँ पे टिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिफरेंटली एबल्ड में दिव्यांग है तो यस कीजिए, अदरवाइज नो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेटिस्फाई यस है तो यस कीजिए, अदरवाइज नो, इसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे ही नीचे आइएगा 15 में यहाँ पे नेशनलिटी जो कि इंडियन है तो इंडियन, अदर तो अदर कर लीजिएगा, ठीक है। रिलीजन हिंदू, इस्लाम जो भी है, सिख जो भी है यहाँ पे टिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे बतलाया गया 18 में मोबाइल नंबर ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, पेरेंट्स गार्जियन किसी का भी नंबर हो यहाँ पे भर देना है। उसके बाद 19 में यहाँ पे ईमेल आईडी आपका भर देना है। 20 यहाँ पे 20 में आधार नंबर भर देना है। उसके बाद 21 में आपका जो कि यहाँ पे एड्रेस भर देना है, ठीक है। एड्रेस भरने के बाद यहाँ पे पिन कोड डाल देना है, ठीक है। पिन कोड डालने के बाद जैसे ही आप लोग नीचे आते हो यहाँ पे मैरिटल, ठीक है, आप लोग का शादी हो गया है, मैरिड है तो मैरिड, अनमैरिड है तो यहाँ पे टिक कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद 23 में मांगा जा रहा है स्टूडेंट बैंक अकाउंट नंबर, ठीक है, आपका बैंक अकाउंट नंबर आपका होना चाहिए, यहाँ पे आप लोग भर दीजिएगा। उसके बाद 24 में यहाँ पे बैंक ब्रांच नेम मांगा जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे भर दीजिएगा। आईएफएससी कोड यहाँ पे भर देना है। उसके बाद टू आइडेंटिफिकेशन जो कि यहाँ पे देना है, ठीक है, मार्क ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, जो भी आपका चिन्ह है दो यहाँ पे दे देना है, ठीक है। 27 में यहाँ पे मीडियम देना है, ठीक है, जो भी है हिंदी इंग्लिश जो भी यहाँ पे टिक कर लेना है, ठीक है। अब जैसे ही आप लोग नीचे आते हो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, सब्जेक्ट डिटेल है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग साइंस वाले छात्र देखिएगा कि जो भी छात्र यहाँ पे ग्रुप वन में इंग्लिश में कर लेंगे, ठीक है, तो दो में यहाँ पे हिंदी में कर लेंगे, और जो छात्र यहाँ पे हिंदी में कर लेंगे वो इंग्लिश में कर लेंगे, ठीक है। और जो इंग्लिश में लेते हैं वो अदर सब्जेक्ट यहाँ, यहाँ पे यदि जो इंग्लिश में टिक कर लेते हैं तो यहाँ पे अदर भी कर सकते हैं, मैथिली, संस्कृत जो भी चाहें वो ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे ही अब नीचे आइएगा आप लोग, तो नीचे आने के बाद जो स्टूडेंट जो कि मैथ से लेना चाहते हैं वो क्या करेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में टिक कर देंगे, ठीक है। और जो स्टूडेंट बायो से लेना चाहते हैं वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो कर देंगे। और जो एक्स्ट्रा में मैथ लेना चाहते हैं, ठीक है, तो एडिशनल सब्जेक्ट यहाँ पे दिया गया है दोस्त, एडिशनल में यहाँ पे मैथ एक्स्ट्रा में टिक कर देंगे, ठीक है। और जो स्टूडेंट फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ लिए हैं वो एक्स्ट्रा में कुछ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे मल्टीमीडिया, वेबटेक, कंप्यूटर साइंस जो भी चाहे वो ले सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे कंप्यूटर साइंस जो कि इंटरमीडिएट में लिए थे एक्स्ट्रा में, ठीक है, मेरा मैथ से था तो एक्स्ट्रा में हमने कंप्यूटर साइंस ले लिए थे, ठीक है।
डॉट नेट पे होगा सभी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी डॉट्स का सफाया। बस अपनी क्वेश्चन की फोटो खींचे, क्रॉप कीजिए, सबमिट कीजिए, पाए वीडियो सोल्यूशन कुछ ही सेकंड में। क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेकर नीट, IT, JEE mains और एडवांस लेवल तक। दोस्तों इसका एक व्हाट्सअप नंबर आठ चार सौ चार सौ चार सौ, वहाँ पे भी अपना प्रॉब्लम को सबमिट कीजिए, वहाँ पे भी वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। तो अभी डाउनलोड कीजिए डॉट नेट ऐप को, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ठीक है, ये बतलाया गया है। अब जैसे ही नीचे देखते हैं तो स्टूडेंट ऑफ पेरेंट्स गार्जियन, ठीक है, आपका गार्जियन का सिग्नेचर यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद स्टूडेंट सिग्नेचर इन हिंदी, आपका सिग्नेचर यहाँ पे हिंदी में होना चाहिए। स्टूडेंट सिग्नेचर इन इंग्लिश, आपका सिग्नेचर जो कि इंग्लिश में यहाँ पे होना चाहिए। अब जैसे ही ये फॉर्म जो कि भरा जाएगा, आप लोग फॉर्म को जो कि स्कूल में जमा करने जाइएगा, आपका स्कूल का जो कि प्रिंसिपल है यहाँ पे सिग्नेचर करके वो अपना मुहर लगाकर जो कि जमा कर देंगे। इस तरीक़ा से आपका रजिस्ट्रेशन जो कि हो जाएगा, ठीक है। अब केवल आप लोग को फॉर्म भरना रहेगा 2022 एग्जाम के समय में, ठीक है। अब फटाफट अदर फैकल्टी वाले को भी यहाँ पे देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आर्ट्स वाले छात्र देखिए, ठीक है, रेगुलर प्राइवेट जो भी है यहाँ पे आप लोग टिक कर लीजिएगा, ठीक है। रेगुलर से तो रेगुलर, प्राइवेट तो प्राइवेट, ठीक है। सब यहाँ पे सेम भरना है, ठीक है, किसी प्रकार का डिफरेंट यहाँ पे नहीं है, ठीक है। आप लोग सेम जो कि फॉर्म है, केवल यहाँ पे आप लोग सब्जेक्ट को ध्यान से भरिएगा, ठीक है। जो भी छात्र आर्ट्स से है, ठीक है, वो यहाँ पे हिंदी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश करेंगे तो यहाँ हिंदी ले लेंगे, ठीक है। यहाँ हिंदी करेंगे तो यहाँ इंग्लिश, ये दो सब्जेक्ट जो कि कंपलसरी है, ठीक है। अब जैसे ही नीचे आइएगा, जो भी आप लोग को सब्जेक्ट लेना है यहाँ पे आप लोग टिक कर लीजिएगा, ठीक है। एक्स्ट्रा में जो सब्जेक्ट लेना है यहाँ पे आप लोग टिक कर लीजिएगा, ठीक है। नीचे आप लोग को सिग्नेचर यहाँ पे कर लेना है, ठीक है, गार्जियन का है और यहाँ पे स्टूडेंट का हिंदी में और यहाँ पे इंग्लिश में, ठीक है। सेम आप लोग देखें, उसके बाद अब दूसरे फैकल्टी वाले को देख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे कॉमर्स वाले छात्र का जो कि सेम भरना है, ठीक है। अब आप लोग सब्जेक्ट में देखिए यहाँ पे जो भी है इंग्लिश है तो यहाँ पे हिंदी कर लीजिएगा, और यहाँ पे हिंदी की है तो इसमें यहाँ पे इंग्लिश कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग जो भी सब्जेक्ट लीजिएगा यहाँ पे टिक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एडिशनल में लेना है आप लोग को एक्स्ट्रा विषय, तो इसमें आप लोग किसी भी सब्जेक्ट को चूज कर सकते हो, ठीक है। इसमें यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया, आप लोग कर लीजिएगा। अब अदर सब्जेक्ट का देख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे वोकेशनल कोर्स वाले के लिए भी जो कि सेम है, ठीक है, सेम दिया गया है। आप लोग सब्जेक्ट को यहाँ पे हिंदी लीजिएगा, यहाँ पे तो हिंदी लेते हो तो इसमें इंग्लिश करना पड़ेगा, और इसमें इंग्लिश कर लेते हो तो इसमें हिंदी करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट है आप लोग यहाँ पे ले लीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्ट लेने के बाद आप लोग भी एडिशनल एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो इसमें टिक कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे सिग्नेचर दिया गया, आप लोग कर लीजिएगा।
अब यहाँ पे मैट्रिक वाले स्टूडेंट का जो कि फॉर्म भरने की प्रक्रिया सेम है। अब केवल विषय को कैसे चुनना है आप लोग देख लीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग क्या कीजिएगा, हिंदी में टिक कर लीजिएगा, संस्कृत में, मैथमेटिक्स में, साइंस में, उसके बाद सोशल साइंस में, उसके बाद इंग्लिश में। जो छात्र हिंदी में नहीं करेंगे, ठीक है, वो उर्दू लेंगे तो उर्दू में कर लेंगे, ठीक है। और यदि जो आप लोग चाहते हैं कि ऑप्शनल सब्जेक्ट, तो इसमें आप लोग ले सकते हो, ठीक है। इसी प्रकार से फॉर्म को भरना है। किसी प्रकार का प्रॉब्लम है कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।